ध्यान रखिएगा, अगर आप पेपर वन देने जा रहे हैं तो एनसीईआरटी फर्स्ट टू फिफ्थ की या तो आप खुद से पढ़ें अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, नहीं तो आप बैच में तो खैर आपको नोट्स से लेके एनसीईआरटीज के और क्लासेस से लेके प्रीवियस ईयर से लेके सब कुछ मिल ही जाएगा। तो एनसीईआरटीज आप क्लास वन टू फाइव पढ़ लें अगर आप पेपर वन देने जा रहे हैं। हालांकि ये क्लास, ये जो आपका एज है ये छह से ग्यारह वर्ष के बच्चे को ध्यान में रख करके आपको पढ़ना होता है। और अगर हम बात करें नेक्स्ट पेपर की लेवल की तो वो सिक्स टू एट्थ की एनसीईआरटी वहां आपको हेल्प करेंगी। अच्छा, फॉर्म भरते समय एक और चीज का ध्यान रखना है कि आपको एसएसटी और मैथ्स एंड साइंस, ये आपको दो सब्जेक्ट होते हैं पेपर टू के लेवल पे, तो वहां पे वो मेंशन कर देना, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, है ना। यानी आपको लैंग्वेज वन वगैरह की तो बात हो ही गई, या तो आप मैथ्स एंड साइंस चूज करेंगे वो लोग जिनके जिन्होंने बीएससी वगैरह किया है, और सोशल साइंस चूज करेंगे वो लोग जिन्होंने बीए या बीकॉम वगैरह किया है, ठीक है। बाकी अपनी इच्छा होती है, ऐसा नहीं है कंपल कंपलसरी नहीं है, बट करना ऐसा चाहिए, ठीक है ना। और ये जरूर मेंशन कर देना कि आप सब्जेक्ट कौन सा चूज कर रहे हैं, मैथ्स या फिर सोशल साइंस, नहीं तो पेपर रिजेक्ट हो जाएगा, उन्होंने लिखा हुआ है साफ साफ। साठ नंबर का ये आएगा, तीस नंबर की सीडीपी, बाकी के तीन सब्जेक्ट कॉमन है, बस मैथ्स और साइंस और एसएसटी चेंज हो जाता है। यहाँ पे आपकी जो एज ग्रुप है वो आएगा ग्यारह से चौदह वर्ष के बच्चे को ध्यान में रख करके आपको पढ़ाई करनी है। कि सिक्स्थ टू एट्थ के लिए जो आपकी एनसीईआरटीज हैं, छठी से आठवीं की जो एनसीईआरटीज हैं, चाहे वो सोशल साइंस की हो चाहे वो आपकी मैथ्स और साइंस की हो, ये आपको पढ़नी होती है। इसके बाहर पेपर नहीं जाता है ये साठ नंबर का, अगर ढंग से आप पढ़ लें या ढंग से कोर्स में भी आप पढ़ाई कर लें तो। लैंग्वेज वन, लैंग्वेज टू और सीडीपी, ये तीनों सब्जेक्ट तो कॉमन ही है, चाहे पेपर वन हो चाहे पेपर टू हो। इसके अलावा अगर हम बात करें, अपना टारगेट अच्छा रखिए, क्योंकि जो लोग अच्छा स्कोर करते हैं ctet में, मैं देख रही हूँ पिछले कुछ सालों में, क्योंकि काफ़ी साल हो गए हैं पढ़ाते हुए, तो जो लर्नर्स ज़्यादा नंबर लेकर के आते हैं ctet में और थोड़ी सी मेहनत अगर करते हैं, कहीं ना कहीं सेलेक्ट हो जाते हैं। क्योंकि ctet में ज़्यादा मेहनत करके ज़्यादा नंबर लाने का मतलब है आप सीरियस हैं, आप पढ़ते अच्छे से हैं, आपका कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग अच्छी है। तो ऐसा नहीं ctet के नंबर कोई खास पूछता नहीं है बाहर, बट स्टिल आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप रहेगा, प्राइवेट स्कूल में आपको प्रेफरेंस मिल सकती है। तीसरा, जो लोग सच में मेहनत करके अच्छे नंबर लाते हैं वो आगे भी उनकी संभावना बढ़ती है कि वो कहीं ना कहीं सिलेक्शन ले लेते हैं देश भर में जॉब में, गवर्नमेंट जॉब में। और uh, मेरी सिस्टर की शादी अभी तीन दिन बाद, तो मैं थोड़ी सी व्यस्त हूँ इन तीन चार दिनों तक, फिर हम लोग बिल्कुल वापस से एकदम पढ़ाई करेंगे। यूट्यूब पे भी आगे की तैयारी का क्या प्लान रहेगा वो भी मैं आपको बता दूंगी।